Genius shiksha YouTube channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस class में हम यानी हिंदी सीखने के masterclass दस में हम लेकर आए हैं आह और री की मात्रा वाले शब्द और वाक्य जो है ना आज के इस class में जो है ना आपको पढ़ना सिखाएंगी। तो चलिए बिना देर किए हुए आज के इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले आज के इस class को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना पढ़ने के बाद भूल जाते हैं और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं यानी अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना यानी घंटा दिख रहा है ना उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी क्लास कराऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आप तक पहुंचता रहेगा। तो आइए यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले कि इन दोनों का मात्रा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये इसका मात्रा है आह का, ठीक है, इसको हम विसर्ग कहते हैं। क्या बोलते हैं? विसर्ग। इसका जो उच्चारण होता है वो होता है ह। क्या होता है? ह होता है, ठीक है। अब आइए इसका हम देखते हैं मात्रा, ठीक है। तो इसका मात्रा जो है ना इस तरह का होता है, ठीक है। ये री की मात्रा है, क्या है? री की मात्रा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब इस दोनों का प्रयोग हम किसी अक्षर पे करते हुए उसका हम उच्चारण देखेंगे। जैसे यहाँ पे म, म में जो है ना अह की मात्रा का प्रयोग करना है, तो देखिए कैसे होगा। यहाँ पे दो बिंदी आ जाएगा। तो पहले क्या था? म था, और जैसे दो बिंदी लगा ये बन गया मह, यानी इन दो बिंदु का उच्चारण जो होगा ह होगा, ठीक है। और जिस अक्षर में लगा रहेगा उस अक्षर के बाद ह का उच्चारण कीजिएगा, ठीक है, मह मह, ठीक। और यही जो यहाँ पे री की मात्रा है म में लग जाएगा तो इसको पढ़ेंगे मृ, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? मृ। क्या पढ़ेंगे? मृ। म में री की मात्रा। अगर इस तरह से मुंह खुला हुआ रहेगा, अगर इस तरह से रहता है तो ये बड़ी ऊ की मात्रा है, ठीक है। वहीं और इस तरह से रहेगा तो ये छोटी ऊ की मात्रा है, ठीक है। इस पे आप कंफ्यूज मत होइएगा। री की मात्रा जो है ना इसका मुंह खुला रहेगा, ठीक है। जो अंडे देखे ना, अंडे का आधा भाग जो है ना वही समझ लीजिए री की मात्रा है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखिएगा, जिस भी अक्षर में लगेगा उस अक्षर के साथ री का उच्चारण करेंगे। जैसे यहाँ पे क में लग गया तो क्या पढ़ेंगे इसको? क्री। देखिए एक होता है इस तरह से क्री, ये जब हम आधे अक्षर वाली र की प, र, ये पदेन वाला मात्रा जब हम पढ़ाएंगे ना तो उसमें क्लियर कर देंगे आपको, ठीक है। अभी फिलहाल री की मात्रा वाला क्लास अभी करना है आपको, ठीक है। तो इसको हम पढ़ेंगे क्री, ठीक है। और जैसे यहाँ पे स और यहाँ पे दो बिंदी लग गया विसर्ग, तो इसका पढ़ेंगे सह। क्या पढ़ेंगे? सह। तो अब देखिए इन दोनों से बनने वाले शब्द को भी यहाँ पे देखते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए न और यहाँ पे म है और यहाँ पे विसर्ग है, तो इसको मह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? नमः। यानी जहां पे विसर्ग रहेगा वहां पे ह का उच्चारण आप करिएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क में क्या है, री की मात्रा है, तो इसको क्या पढ़ेंगे? क्री। और यहाँ पे पा है तो क्या पढ़ेंगे? कृपा। तो इसी प्रकार से जो है ना आज का जो क्लास हमारा होने वाला है मास्टर क्लास, इसमें जो है ना आपको अह और री की मात्रा वाले शब्द और वाक्य जो है ना पढ़ना आपको सिखाएंगे। और आप ध्यान से देखिएगा ताकि आपको ये दोनों मात्राओं से बने शब्द और वाक्य जो है ना पढ़ना आ जाए और आगे आपको हिंदी पढ़ने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो चलिए अब चलते हैं हम मोबाइल स्क्रीन पे।
तो यहाँ पे देखिए अब हम शुरू करेंगे सीखना यहाँ पे अह की मात्रा वाले वाक्य, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अ, अ के ऊपर क्या है, एक बिंदी है, तो इसको पढ़ेंगे अन त। फिर यहाँ पे तो है, तो में क्या है, दो बिंदी लगा है, ऊपर एक नीचे, यानी विसर्ग लगा है, तो इसको तह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? अंततः, ठीक है। यानी जिस भी अक्षर के बाद विसर्ग इस तरह से दो बिंदी लगा रहेगा तो उस अक्षर के बाद ह का उच्चारण कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फ, ल और यहाँ पे त है, त के बाद क्या है, दो बिंदी यानी विसर्ग है, तो इसको ह उच्चारण करेंगे, तह यानी फलतः। ज नः जनः, पु नः पुनः, मु ल तः मूलतः, न मः नमः, अ तः अतः, निः संता न निःसंतान, निः स हा य निःसहाय, शुभः शुभः, लाभः लाभः, तपः तपः, यु व कः युवकः, मित्रः मित्रः, निः संकोच निःसंकोच, क ल शः कलशः, वि ज यः विजयः, म नो ह रः मनोहरः, दुह ख दुख, सम भ व तः संभवतः, स नहे सनह, दुह सा ह स दुःसाहस, अ क्ष र शः अक्षरशः, अंतः क र अण अंतःकरण, सा धा र अण तः साधारणतः, अधः अधः। तो इस प्रकार से जो है आप अह की मात्रा वाले शब्द को जो है ना उच्चारण करके पढ़िएगा। तो चलिए अब हम इसको एक बार डायरेक्ट पढ़ना सीखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अंततः फलतः जनः पुनः मूलतः नमः अतः निःसंतान निःसहाय शुभ लाभः तपः युवकः मित्रः निःसंकोच कलशः विजयः मनोहरः दुख संभवतः शनैः दुःसाहस अक्षरशः अंतःकरण साधारणतः अध।
तो इस तरह से आप इसको डायरेक्ट पढ़िएगा। तो चलिए अब हम अह की मात्रा वाले vakyo को जो है ना पढ़ना सीखते हैं। तो डायरेक्ट यहाँ पे पढ़ेंगे वो वाक्य। अशोक प्रातः, देखिए यहाँ पे प में र पदेन है, प्रा पढ़ेंगे इसको, ठीक है। हम आने वाले क्लास में क्लियर कर देंगे इसका आधा र उच्चारण होता है, ठीक है। तो अभी फिलहाल इसको प्रा पढ़िएगा। प्रातः काल पाँच बजे उठता है, उठकर माता पिता को प्रणाम करता है। वह प्रातः सैर करने जाता है, छह बजे नहाता है, फिर क्रमशः अपना पाठ याद करता है।
अपने बड़ों की आज्ञा का अक्षरशः पालन करता है, फलतः वह परीक्षा में सफल होता है। वह कभी दुस्साहस नहीं करता। वह निस्सहाय की सहायता करता है, कभी किसी को दुख नहीं देता है। प्रायः लोग ऐसा नहीं करते, फलतः वे दुख उठाते हैं। प्रायः लोग भगवान को भूल जाते हैं, निसंकोच उससे बड़ा कोई नहीं है। वह पुनः पुनः हमारी सहायता करता है।
तो इस तरह से जो है आप अह की मात्रा वाले vakyo को पढ़ना सीखिएगा। तो चलिए अब हम ऋ की मात्रा वाले shabd को पढ़ना सीखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऋ की मात्रा वाले shabd, तो ऋ की मात्रा जो है ना इस प्रकार का होता है। तो यहाँ पे देखिए म, म में ऋ की मात्रा है तो क्या पढ़ेंगे, मृ ग मृग, ऋ श भ ऋषभ, द्रि। देखिए यहाँ पे द में ऋ की मात्रा है, द्रि ग दृग, वृ श भ वृषभ, रि अण, यहाँ पे तो पढ़ेंगे इसको ऋण, क्री, क में ऋ की मात्रा क्री, श क कृषक, त्रि, त में ऋ की मात्रा त्रि अण तृण, प्री, प में ऋ की मात्रा प्री, थ क पृथक, म, म में ऋ की मात्रा मृ त मृत। इसी प्रकार से यहाँ पे पढ़िएगा व्री ह त वृहत, घ्री त घृत, ह्री द य हृदय, ऋषि ऋषि,
अमृता अमृता, कृषि कृषि, सदृश सदृश, कृति कृति, मृग या मृग्या, त्रिषा तृषा, कृपाण कृपाण, मृषा मृषा, कृपालु कृपालु, कृषि कृषि, मृदुल मृदुल, मृदा मृदा, ब्रिजेश ब्रिजेश, कृपा कृपा, नृसिंह नृसिंह, वृथा वृथा, मातृभूमि मातृभूमि, ऋचा ऋचा, व्री और यहाँ पे बिंदी है तो इसको क्या पढ़ेंगे? वृंदा व न वृंदावन, घ्री और यहाँ पे अण है और इसमें आके मत घृणा, क्या पढ़ेंगे इसको? घृणा, अ मृ त स र अमृतसर, भृगु भृगु, स हृ द य सहृदय, मृदु मृदु, मृ ग शी रा मृगशिरा, मातृ मातृ, गृहपति गृहपति, दृढ़ दृढ़, तृण म य तृणमय, पितृ पितृ, मृ ग न य नी मृगनयनी, कृष कृष, गृहिणी गृहिणी, नृप नृप, घृत पात्र घृत पात्र, वृक्ष वृक्ष। तो इस तरह से जो है आप ऋ की मात्रा वाले शब्दों को जो है ना आप उच्चारण करके पढ़िएगा। तो चलिए अब हम इसको डायरेक्ट पढ़ना सीखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मृग, ऋषभ, दृग, वृषभ, ऋण, कृषक, तृण, पृथक, मृत, वृहत, घृत, हृदय, ऋषि, अमृता कृषि सदृश कृति मृग्या तृषा कृपाण मृषा कृपालु कृषि मृदुल मृदा ब्रिजेश कृपा नृसिंह वृथा मातृभूमि ऋचा वृंदावन घृणा अमृतसर भृगु सहृदय मृदु मृगशिरा मातृ गृहपति दृढ़ तृणमय पितृ मृगनयनी कृष गृहिणी नृप घृतपात्र वृक्ष।
तो इस तरह से जो है आप ऋ की मात्रा वाले शब्दों को आप डायरेक्ट पढ़ना सीखिएगा। तो चलिए अब हम इसको यानी ऋ की मात्रा से बने vakyo को पढ़ना सीखेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऋ की मात्रा वाले वाक्य।
एक महान ऋषि थे, उनका नाम था भृगु। उनका हृदय बहुत ही उदार था, वह सब पर कृपा करते थे। उनके आश्रम में वृक्ष काटना और जीवों को मारना पाप था। एक दिन ऋषि तप कर रहे थे, पास ही एक मृग तृण चर रहा था। इतने में एक नृप आया, उसके हाथ में धनुष बाण था। मृग घबरा गया, वह ऋषि की शरण में गया। ऋषि ने नृप से कहा, नृप, मृग पर दया करो, मृग को मारना पाप है। नृप चला गया, मृग बच गया। ऋषि सबको शिक्षा देते थे, किसी से घृणा मत करो, किसी को वृथा तंग न करो। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप री की मात्रा वाले vakyo को पढ़िएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस हिंदी सीखने के मास्टर क्लास में बस इतना ही। आज का यह क्लास आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आज के इस क्लास को अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस क्लास के माध्यम से अह और री की मात्रा वाले शब्द और वाक्य जो है ना पढ़ना सीख ले। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट हिंदी सीखने के मास्टर क्लास में।